हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों को मम्मी से बनाए हुए अचार की रेसिपीज़ बहुत अच्छी लगती हैं, कई सारी रेसिपीज़ हैं जो मिलियन में चली गई हैं, तो आप लोगों तक भी ये सीक्रेट ज़रूर पहुंचना चाहिए कि आखिरकार ऐसा क्या करना है कि टेस्ट एकदम लाजवाब आए, एकदम मस्त वाला अचार बने और कई सालों तक ख़राब भी ना हो। आप इसे एक से डेढ़ साल तक आराम से स्टोर करके रख पाएंगे। अभी जैसे ठंडियाँ आ रही हैं तो सीज़न चल रहा है मूली का, तो मैंने सोचा मम्मी से mooli ka achar ही शेयर करवाना चाहिए।
ये हमने एक किलो मूली ले लिया है। इसका डंठल काट के हम निकाल दे रहे हैं। इसको हम एक बर्तन में रख ले रहे हैं। इसको इसको हम अच्छी तरह से तीन पानी इसको धोएंगे। चलो इसको अब हम छील लेते हैं। अब हम इसको छोटा-छोटा टुकड़े में काट रहे हैं। इसके बाद हम इसको अब इसको हम ऐसे लंबा लंबा काट देंगे। अब इसमें हम छोटा दो चम्मच नमक डाल देते हैं, क्योंकि ये पानी बहुत छोड़ता है। इसको हम मिला देते हैं। मिलाने के बाद इसको एक घंटे के लिए हम रख देते हैं ढक के, जिससे इसका पानी निकल जाएगा। पानी छोड़ देगा जो, तो वो पानी हम फेंक देंगे। ये हमने सौ ग्राम मिर्ची ली है। अब इसको हम धो के ले आए हैं। धो के इसको कपड़े से पोंछ दे रहे हैं। पोंछ के इसका पानी सूख सूख जाता है। फिर इसको हम काटेंगे। अब इसको हम पतला पतला काट लिया। इसको ऐसे ही हम धूप में रख देंगे। इसका पानी जब मर जाएगा एक घंटे में, उसमें डाल देंगे मूली में। अब इसमें जो पानी निकला है इसको हम निकाल दे रहे हैं। ऐसे करके निकाल देंगे जो पानी है, जिससे ये mooli ka achar बढ़िया बन जाता है। ये पानी रहता है जिसमें महक आती है। इसके बाद हम इसको ले जाएंगे ऊपर छत पे, दो घंटे धूप में इसको सुखाएंगे। अब अगर आपके वहाँ अगर धूप नहीं आती है तो आप इसको पंखे के नीचे भी दो घंटे सुखा सकते हैं, जिससे कि जब इसका पानी मर जाएगा तभी ये mooli ka achar बढ़िया बनेगा। नहीं तो फिर अगर इसमें पानी रह जाता है तो ये अचार जो है ना ख़राब होने का संभावना रह जाता है। अब हम ये धनिया ले लिया है तीन चम्मच। अब हम इसको डाल दे रहे हैं। अभी हमको धीमी धीमी आंच में इसको हम भून लेंगे। अब ये धनिया भुन गया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल ले रहे हैं। अभी हम ये सौंफ डाल रहे हैं। डेढ़ चम्मच सौंफ डाल दिया। अब इसको धीमे धीमे आंच पे भून लेंगे। अब ये सौंफ भून गया है। अब इसको भी बर्तन में निकाल लेते हैं। काली मिर्च डाल रहे हैं, अब इसको भी भून लेते हैं। और इस ये डेढ़ चम्मच जीरा है, इसको भी हम इसी में डाल देते हैं। दोनों एक साथ भुन जाए। तो हमारा जीरा भी ये भुन गया है। अब हम इस बर्तन में निकाल लेते हैं। एक चम्मच मेथी, अब हम इसको भून रहे हैं।
ये हमने एक चम्मच राई ले लिया है, काली सरसों भूनना नहीं है इसको, ऐसे ही डाल के अब हम इसको बर्तन में निकाल ले रहे हैं। अब सारे मसाले हमने एक एक करके भून लिए हैं। अब सारा भून के तैयार हो गया। अब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे और हम इसको दरदरा पीसेंगे, जिससे ये इसमें स्वाद ज़्यादा होता है। अब इसको हमने ये पीस लिया है। ये मसाला जो दरदरा होता है वो सही रहता है, दरदरा मसाला में स्वाद बहुत बढ़िया होता है इसमें। अब ये हमने मूली और मिर्ची सुखा लिया है। अब हम इसको एक बाउल लेकर उसमें डाल रहे हैं इसको बाउल में। अब इसमें हम ये पौन चम्मच हल्दी डाल रहे हैं। ऐसे ही फैला के डालना चाहिए, एक जगह पे नहीं डालना चाहिए, जिससे सारे में मिल जाए। अब ये दो चम्मच हम कश्मीरी मिर्च इसमें ऐसे करके फैला के डाल रहे हैं, जिससे पूरे में फैल जाए। अब इसमें हम ये एक चम्मच लगभग नमक डाल रहे हैं, ये पहले भी नमक पड़ा हुआ था। ये एक, एक चौथाई चम्मच हींग डाल रहे हैं हम। अब ये सफ़ेद सिरका हम डाल रहे हैं तीन चम्मच। इसको डालने से लंबे समय तक अचार चलता रहता है, ख़राब नहीं होता है, इसलिए इसको डाला जाता है। अब ये हमने 200 ग्राम लगभग तेल ले लिया है, उसको खूब गर्म करके जब धुआं निकलने लगा तो हमने इसको बंद करा। उसके बाद हमने ठंडा कर लिया। ठंडा करके अब हम इसमें डाल रहे हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। हमने ये मसाले डाल दिए हैं, अब इसको हम अच्छी तरह मिला लेंगे। हमने अब ये डिब्बा लिया है, इसमें हम भर देते हैं। अब हमारा अचार ये तैयार हो गया। अब हमने इसको जार में भर दिया है। बीच बीच में कभी कभी धूप में धूप दिखा देना। साल तक स्टोर करना होगा तो थोड़ा इसमें तेल और डाल देना, और नहीं तो अगर एक ही महीना अभी फ़िलहाल खाने के लिए तो इसमें तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है, लाइक ज़रूर करें। देखने के लिए धन्यवाद।